Hello everyone, welcome to viral education class nine and ten Hindi. तो इस वीडियो में class 9 hindi के shukra tare ke saman chapter को पढ़ने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस चैप्टर के लेखक हैं स्वामी आनंद। तो इसमें स्वामी आनंद जी ने गांधी जी के निजी सचिव महादेव भाई की तुलना शुक्र तारे से की है, जो सारे आकाश को जगमगा कर दुनिया को मुग्ध करके अस्त हो जाता है। तो लेखक कहते हैं कि जब उन्नीस सौ सैंतालीस में महादेव भाई देसाई गांधी जी से मिले, तब गांधी जी ने उन्हें उत्तराधिकारी का पद सौंप दिया। सन उन्नीस सौ उन्नीस में जलियांवाला बाग हत्याकांड के दिनों में गांधी जी ने गिरफ्तार होते समय महादेव जी को अपना वारिस कहा था। उन दिनों गांधी जी के सामने अंग्रेज द्वारा अत्याचारों और जुल्मों की जो दल कहानियां सुनाते आते थे, महादेव भाई उनकी संक्षिप्त टिप्पणी बनाकर उन्हें रूबरू मिलवाते थे। उसके बाद आगे लेखक कहते हैं कि क्रॉनिकल के संपादक हर्नीमैन को देश निकालने की सजा मिलने पर यंग इंडिया साप्ताहिक में लेखों की कमी पड़ने लगी, क्योंकि हर्नीमैन ही मुख्य रूप से लेख लिखे थे, इसलिए ये जिम्मेदारी गांधी जी ने ले ली। बाद में उनका काम बढ़ने के कारण इस अखबार को सप्ताह को दो बार निकालना पड़ा। कुछ दिन बाद अखबार की जिम्मेवारी लेखक के हाथों में आ गई। उसके बाद महादेव जी और गांधी जी का सारा समय देश भ्रमण में बीतने लगा, परंतु महादेव जी जहां भी होते समय निकालकर लेख लिखते और भेजते। महादेव भाई गांधी जी की यात्राओं और दिन प्रतिदिन की गतिविधियों के बारे में लिखते और साथ ही देश विदेश के समाचारों को पढ़कर उस पर टीका टिप्पणियों भी लिखते थे। उसके बाद लेखक कहते हैं कि अपने तीव्र वृद्धि के कारण देशी विदेशी समाचार पत्र वालों के महादेव भाई लाडले बन गए। गांधी जी के पास आने से पहले ये सरकार के अनुवाद विभाग में नौकरी करते थे। इन्होंने कई साहित्यों का अनुवाद किया था। उसके बाद लेखक कहते हैं कि गांधी जी के पत्रों में महादेव भाई की लिखावट होती थी। उनकी लिखावट लंबी सी जेट की गति सी होती थी। वे शॉर्ट हैंड नहीं जानते थे, परंतु लेखनी में कॉमा मात्रा का भी गलती नहीं होती थी। इसलिए गांधी जी भी अपने मिलने वालों से बातचीत को उनकी नोटबुक से मिलान करने को कहते थे। वे अपने बड़े बड़े झोलों में ताजे समाचार पत्र और पुस्तकें रखा करते थे, जिसमें वे रेलगाड़ी, रैलियों तथा सभाओं में पढ़ते थे या फिर नवजीवन या यंग इंडिया के लिए लेख लिखते थे। वे इतने व्यस्त समय में अपने लिए कब वक्त निकाल पाते थे पता नहीं चलता था। एक घंटे में चार घंटों का काम निपटा देते थे। महादेव भाई गांधी जी के जीवन में इतने रच बस गए थे कि उनके बिना महादेव जी की अकेले कल्पना नहीं की जा सकती। उसके बाद लेखक कहते हैं कि उन्होंने गांधी जी की पुस्तक सत्य का प्रयोग का अंग्रेजी अनुवाद भी किया। सन उन्नीस सौ चौंतीस और पैंतीस में गांधी जी मगनवाड़ी में चलकर सेंगांव चले गए, परंतु महादेव जी मंगवादी में ही रहे। वे रोज वहां से पैदल चलकर सेंगांव जाते तथा शाम को काम निपटाकर वापस आ जाते और उसका कुल दूरी ग्यारह मील था। इस कारण उन्हें स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा और वे अकाल मृत्यु को प्राप्त हुए। इनके मृत्यु का दुख गांधी जी को जीवन भर रहा। तो यही था shukra tare ke saman चैप्टर। तो इसी तरह से आप लोग को एनिमेटेड वीडियो के माध्यम से सारे चैप्टर और सारे सब्जेक्ट को पढ़ाए जा रहे हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.